हेलो साथियों, नमस्कार। मेरा नाम Vimla पाल। मेरे YouTube channel video with Vimla पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, और बताइए आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और कमेंट अवश्य करें। और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनसे मेरा यह अनुरोध है कि वीडियो को लोगों में शेयर अवश्य करें। दोस्तों, आज हम फिर आए हुए हैं अपने चैनल पर एक नई कहानी के साथ में। कहानी है गुस्सा कई चीज़ों का दुश्मन होता है। गुस्से में लोग बहुत क्रोध दिखने लगते हैं। एक बार की बात है, राम राम सिंह नाम का एक लड़का था। वह चार भाई थे। चारों भाई आपस में मिल करके रहते थे और सभी खेलते खाते थे। एक बार की बात है, राम सिंह की माँ ने एक बार जलेबी बनाई और राम सिंह को जलेबियाँ बहुत पसंद थी। पर जब उसकी माँ जलेबी बना रही थी तो उस समय राम सिंह कॉलेज गया हुआ था। कॉलेज से वापस आने के बाद वह कोचिंग जाने लगा। तब उसकी माँ ने कहा कि बेटा, जलेबियाँ बन गई हैं, खा के तब जाओ। तब राम सिंह ने अपनी माँ से कहा, माँ, मैं वापस आ करके जलेबियाँ खा लूँगा, अभी कोचिंग के लिए लेट हो रहा हूँ। राम सिंह कोचिंग चला जाता है और कोचिंग से वापस आता है, क्योंकि राम सिंह का मन जलेबियों में लगा हुआ था। वह सीधे जब कोचिंग से वापस आता है तो जा करके सीधे किचन में सबसे पहले जलेबियाँ ढूंढना शुरू करता है। वह किचन में हर एक जगह जलेबी ढूंढता है, जलेबियाँ नहीं मिलती हैं। तब वह अपनी माँ से जा कर के पूछता है तो उसकी माँ कहती है, बेटा, मैंने किचन में ही तुम्हारे लिए जलेबियाँ ढक करके रख दी थी, वहीं पर रखी हैं, जा करके ले लो। राम सिंह दोबारा फिर जाता है और सभी जगह जलेबियाँ ढूंढता, पर उसको कहीं भी जलेबी नहीं मिली। तब वह फ्रिज में खोल कर देखता है, वहाँ भी जलेबियाँ नहीं मिली। फिर वह अपनी माँ के पास जाता है और कहता है, माँ, आप ही चल करके हमें जलेबियाँ ढूंढ कर दो। जब उसकी माँ किचन में आती है, देखती तो वहाँ पर जलेबियाँ नहीं थी, जलेबियाँ कोई और खा चुका था।
राम सिंह की माँ ने बच्चों से पूछा, तब यह पता चला कि राम सिंह का छोटा भाई जलेबियाँ खा चुका है। यह सुन करके राम सिंह की माँ ने बच्चों को डांटना शुरू किया। राम सिंह को इतना गुस्सा आया कि राम सिंह ने गुस्से में पानी से भरा हुआ घड़ा तोड़ दिया। यह देखकर जब राम सिंह ने पानी से भरा भरा हुआ घड़ा तोड़ दिया, तब राम सिंह की माँ को गुस्सा आया और उन्होंने राम सिंह को थप्पड़ मारने चले, पर पीछे से उनके पिता आ करके उनका हाथ रोक लेते हैं और उनको ले जा करके ड्राइंग रूम में बैठा देते हैं। उसके बाद बच्चों से कहते हैं कि जाओ, कोई एक गिलास पानी ला करके अपनी माँ को दो। बच्चे जाते हैं, तब पानी का घड़ा तो टूट चुका था, पानी घर में था ही नहीं। यह सुन करके राम सिंह को अपने किए हुए पर बहुत अफसोस होता है और वह किचन में खड़ा हुआ रो रहा होता है। तभी राम सिंह की बुआ और जो घर में काम करती हैं, वह दीदी आ करके किचन को साफ करने लगी। तब राम सिंह की बुआ ने कहा, बेटा संभल के निकलना, कहीं पैर में घड़े के टुकड़े ना लग जाएं। राम सिंह चुपचाप अपने कमरे में चला जाता है और जा करके वहाँ बैठकर रो रहा होता है। थोड़ी देर के बाद राम सिंह के पिताजी आते हैं और राम सिंह के बगल में बैठ जाते हैं। तब राम सिंह को यह लगता है कि पिताजी उसको डांटेंगे, लेकिन पिताजी ने कुछ नहीं कहा और राम सिंह के ऊपर हाथ फेरते हुए कहा कि बेटा, कभी इतना गुस्सा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर छोटे भाई ने जलेबी खा लिया तो क्या हुआ, तुम्हारी माँ तो वैसे भी कह रही थी कि बेटा मैं शाम को फिर से जलेबी बना दूंगी। दोस्तों, हम लोगों को कभी इतना गुस्सा नहीं करना चाहिए, क्योंकि गुस्से की वजह से हमारा काफ़ी नुकसान होता है। इसलिए हम सभी को गुस्से में कोई ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए जिससे कि अपने ही घर में अपना नुकसान उठाना पड़े। दोस्तों, यह रही एक छोटी सी कहानी। हम फिर मिलते हैं आप लोगों से अपनी दूसरी वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।